Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है और आज हमारा ये क्वेश्चन है कि does he want you back, क्या वो वापस आपको अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं या नहीं। और ही मैंने इसलिए लिखा क्योंकि मैंने अपने एनालिटिक्स में देखा है कि ज़्यादातर फीमेल्स हैं जो कि मेरी वीडियोस को देख रही हैं। इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप मेल हैं तो आप ये वीडियो नहीं देख सकते, ये वीडियो सबके लिए ओपन है, लेकिन you know majority is authority. तो प्लीज़ आप लोगों ने माइंड नहीं करना। आप लोग अगर मेल हैं तो बिल्कुल फ़ीमेल के लिए देख सकते हैं, फ़ीमेल हैं तो मेल के लिए देख सकते हैं और सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। ये रीडिंग सबके लिए ओपन है। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी ट्रूएस्ट डिज़ायर्स, उनकी feelings, deep feelings, deep thoughts आपके लिए क्या हैं, क्या वो वापस आपको अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं आपके लिए। और यहाँ पर channeledmessages भी होंगे, तो डिटेल्ड हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो कैसा फील करते हैं। रिगार्डलेस आप लोगों का रिलेशनशिप कहाँ पर स्टैंड करता है आज। अगर ये आपकी एक्स हैं तो भी आप देख सकते हैं, अगर ये आपकी ज़िंदगी से जा चुके हैं तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं। तो शुरू करने से पहले आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप लोगों ने जितना प्यार और सपोर्ट मुझे दी है, जितनी रिस्पेक्ट दी है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। और शुरू करने से पहले मैं हमेशा ये भी कहती हूँ कि आपकी फ़ाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। आपने जब भी ऐसी रीडिंग्स को देखना है तो अपने दिल और दिमाग को ओपन रखना है, क्योंकि एनर्जीज चेंज होती रहती हैं। ये कार्ड्स पॉसिबिलिटी बताते हैं। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा। ओके, आप लोगों की पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर एनर्जीज, नियर फ्यूचर हम देखेंगे, रीसेंट पास्ट भी हो सकता है इसमें। ओके, ये तीन कार्ड्स आ गए। ये रीसेंट पास्ट भी हो सकता है, ये प्रेजेंट भी हो सकता है। हम सब कुछ देखेंगे। स्टार साइंस भी जो मुझे यहाँ पर नज़र आएंगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। एक्वेरियस, कैंसर बहुत स्ट्रांगली है यहाँ पर।
ओके, इन नियर फ्यूचर क्या हो सकता है हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों का कनेक्शन, अ, बहुत मैजिकल था, बहुत सिग्निफिकेंट था। यानी कि जब ये कनेक्शन आपका शुरू हुआ तो राइट ऑफ द बैट आप लोगों ने सोचा कि this is the one, this could be the one. आपने नहीं सोचा, आपने सोचा कि दिस इज़ द वन। और ये म्यूचुअल फीलिंग थी, ये सिर्फ आपकी फीलिंग नहीं थी, आपके पर्सन ने भी ये फीलिंग, ये अट्रैक्शन, अम, एक बॉन्ड, सिग्निफिकेंट बॉन्ड आपके साथ महसूस कर लिया था। तो आप लोगों की पास्ट एनर्जी मुझे ये नज़र आ रही है जब आप लोगों ने कनेक्ट किया, जब आप लोग रिलेशनशिप में गए। और मुझे ऐसा लगता है कि ये, ये कोई ऐसे इंसान हो सकते हैं कि जिन्हें आपने मैनिफेस्ट किया अपनी ज़िंदगी में, इस एनर्जी को, इनकी एनर्जी को आपने अट्रैक्ट किया अपनी ज़िंदगी में। और ये आपकी डेस्टिनी में लिखा था कि आपने इनसे मिलना है इस लाइफ टाइम में। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये आपके सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। Um, you were destined to meet them, जो मुझे नज़र आ रहा है। और जब आप इनसे मिले तो बहुत मैजिकल था, बहुत सिग्निफिकेंट था। ऐसे था कि शायद आपको उस पहली मुलाकात की सारी डिटेल्स याद होंगी, डिटेल्ड याद होगा आपको, उनके कपड़ों से लेकर, अ, उनकी बातों तक हर चीज़ आपको डिटेल्ड याद होगी। उन्होंने क्या कॉम्प्लीमेंट आपको शुरुआत में दिया, आपने उन्हें क्या कहा, और वो क्या केमिस्ट्री थी। और जब आप दोनों ने एक दूसरे की आंखों में देखा, जो महसूस हुआ आपको, वो सारी फीलिंग्स आपको अभी भी याद हैं। और कुछ बहुत मैजिकल था उस वक्त, आप लोगों की एनर्जीज जिस तरह से मिली और आपको लगा कि बस अब आपको यहीं रुक जाना चाहिए और यही वो इंसान है कि जिनकी तलाश आपको हमेशा थी और शायद आप इनको सदियों से जानते हैं। वाओ, बहुत खूबसूरत और डीप कनेक्शन आप लोगों ने महसूस किया था इस रिलेशनशिप में जब आप लोग आए। काफ़ी कम्युनिकेशन हुई और मुझे ये लग रहा है कि ज़्यादा आपने अप्रोच किया, क्योंकि आप ये देखिए वॉन्ड्स इस तरफ जा रहे हैं और नाइट ऑफ पेंटिकल्स का फेस उस तरफ है और ये इंसान स्ट्रेट है जो कि मैनिफेस्ट कर रहा है, जो कि आप हैं जिसने ये मैजिक फ़ौरन महसूस कर लिया। आपके साथ केमिस्ट्री तो उन्होंने भी फ़ौरन महसूस कर ली जब आप इनसे मिले, जब आपने इनसे कन्वर्सेशन शुरू की। लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि आपने हमेशा इन्हें अप्रोच किया, बात करने में आपने हमेशा इनिशिएटिव लिया, यानी आपने इनसे बात की, मैसेज किया या कॉल की और फिर इन्होंने बहुत अच्छे से आपको रिस्पॉन्ड किया, आपका एक बॉन्ड मज़ीद स्ट्रॉन्ग होता गया और फिर थोड़ा सा ब्रेक बीच में आया और फिर आपने अप्रोच किया, फिर ब्रेक, फिर आपने, यानी मुझे लग रहा है कि हमेशा इनिशिएट आपने किया है और बात हमेशा आपने स्टार्ट की है। जो मैजिक था इस रिलेशनशिप में वो आपने फ़ील किया है, वो शायद आपके पर्सन ने फ़ील नहीं किया, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर फ़ील किया कि देयर इज़ समथिंग स्पेशल। लेकिन शायद आपको राइट ऑफ द बैट मालूम हो गया या आपने डिस्कवर ही इनसे मिलने के बाद किया कि ये आपके सोलमेट हैं या ट्विन फ्लेम हैं, या इस वर्ड का ही आपको इनसे मिलने के बाद पता चला कि इस दुनिया में कोई ट्विन फ्लेम भी कोई शय है। You know what I am saying कि आपको बहुत सी चीज़ें रियलाइज़ हुई, शायद आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन में इंटरेस्ट ही इनसे मिलने के बाद हुआ, बहुत सी चीज़ें शायद इनसे मिलने के बाद आपने डिस्कवर की और आपको बहुत कुछ रियलाइज़ हुआ। तो ये मुझे आप लोगों का रिलेशनशिप नज़र आ रहा है पास्ट में जब ये स्टार्ट हुआ, और मुझे लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट आपने डाली और इन रीसेंट पास्ट मुझे ऐसा लगता है कि आपने जितनी इस रिलेशनशिप के अंदर एफर्ट डाली है उसका रिज़ल्ट नहीं आया है और आप बहुत पेशेंटली वेट कर रहे हैं। पेशेंस के साथ आप लोग इस इंसान का अभी भी वेट कर रहे हैं। मुझे वेटिंग की बहुत ज़्यादा एनर्जी नज़र आ रही है एंड आप कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं और आपकी कम्युनिकेशन नहीं हो रही है। आपके पर्सन शायद बिल्कुल ही मंज़र से गायब हो चुके हैं या बिल्कुल ही आपकी इनसे ना बात हो रही है, ना आपको समझ आ रही है कि आपने इनको कैसे अप्रोच करना है, या फिर आप उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम दे रहे हैं कि वो ख़ुद आपको अप्रोच कर लें। लेकिन चीज़ें मुझे ऐसे लग रहा है कि बहुत दूर हैं और ये इंसान शायद आपसे बहुत दूर हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कुछ लोगों के लिए हो सकता है अगर आपसे रेजोनेट कर रहा है, लेकिन उसके अलावा भी मुझे ऐसे लगता है कि आपसे बहुत दूर हैं। लेकिन एनर्जेटिकली आप हमेशा इनकी एनर्जी फील करते हैं, इंटेंस एनर्जी अक्सर आपको फील होती है। अगर आपने मूव ऑन कर भी लिया है तो भी अक्सर आपको इनकी एनर्जी फील होती है, और वो इसलिए क्योंकि उनको भी आपकी एनर्जी फील होती है, मुझे ये नज़र आ रहा है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस वक्त आपने इनके ऊपर इन्वेस्ट किया उस वक्त आपके पर्सन की एनर्जी कहीं और जा रही थी। उस वक्त उनकी नज़र शायद अपने फाइनेंसेस पर थी, उस वक्त उनकी नज़र शायद अपने कुछ गोल्स पर थी। इस वजह से भी आपको वो रिस्पॉन्स नहीं मिला जो आपको चाहिए था। तो आपके पार्टनर की इन्वेस्टमेंट कहीं और थी, आपकी इन्वेस्टमेंट इनके ऊपर ही थी, इस शख्स की इसी एक पेंटिकल के ऊपर नज़र थी, लेकिन इस शख्स की नज़र इसके ऊपर थी जहाँ पर उन्होंने इन्वेस्ट किया है। तो डिफरेंट आप लोगों के गोल्स थे उस वक्त, आप, आप बिल्कुल इनको परसू करना चाह रहे थे, लेकिन इनके गोल्स कुछ और थे और शायद इसी वजह से आप लोगों का कनेक्शन आगे नहीं बढ़ पाया। आप में से आ, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसे लग रहा है कि ये रिलेशनशिप फ्रेंडशिप तक था और इसका मैजिक, इसमें जो प्यार था, इसमें जो केमिस्ट्री थी, वो सबसे ज़्यादा आपने महसूस की है द व्यूअर। आपके पार्टनर को शायद आपसे दूर होकर रियलाइज़ होना शुरू हो गया हो। channeledmessages भी अभी हम देखेंगे, आ, लेकिन आपके साथ रिलेशनशिप में होते हुए यस उन्हें खुशी मिली, उन्होंने एंजॉय किया, उन्होंने शायद आपके साथ अपने गोल्स शेयर भी किए, बहुत सी बातें आपके साथ शेयर की, लेकिन जिस लेवल तक आप जा चुके थे उस लेवल तक वो नहीं जा पाए। और हो भी सकता है कि वो चले गए हों, उन्होंने भी आपसे प्यार किया हो और उन्हें इंटेंस फीलिंग्स इस कनेक्शन की महसूस हुई हो, इंटेंसिटी महसूस हुई हो, लेकिन उन्होंने छुपा कर रखा क्योंकि वी हैव द मून और द मून की एनर्जी आपको पता है, सीक्रेट्स हैं, हिडन चीज़ें हैं जो नज़र नहीं आ रही हैं और कभी कभार इल्यूजन्स भी ज़ाहिर करता है द मून। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन शायद उस वक्त इस डीप और इंटेंस रिलेशनशिप के लिए रेडी नहीं थे, लेकिन आप फुली रेडी थे और आपने इनको अट्रैक्ट किया अपनी ज़िंदगी में। और शायद आप आज तक क्वेश्चन करते रहे कि फिर ये रिलेशनशिप आप लोगों का बना क्यों, लेकिन आ, इसका आ, कोई हायर पर्पस था, कोई लेसन था इस सारी सिचुएशन में आपके लिए और उनके लिए भी। आ, इसके अलावा इन नियर फ्यूचर मुझे ऐसे लगता है कि आप वेटिंग की ही एनर्जी में हैं। इन नियर फ्यूचर भी आपके पर्सन कुछ बहुत ज़्यादा एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में रखना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है थोड़े से कंट्रोलिंग हो सकते हैं। स्टबन एनर्जी है, बहुत ज़्यादा स्टबन एनर्जी है और इसका ये मतलब नहीं है कि ये शायद कभी भी रिलेशनशिप में नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं है। एनर्जीज चेंज होती रहती हैं, लेकिन इन नियर फ्यूचर या अभी ऐसा नज़र नहीं आ रहा। ये अभी कमिटमेंट में नहीं जाना चाहते हैं, इनको अपनी ज़िंदगी में पावर चाहिए, कंट्रोल चाहिए और अभी भी बहुत ज़्यादा बिजनेस ओरिएंटेड हैं, बहुत ज़्यादा थ्री डी हैं और इन नियर फ्यूचर भी आप मुझे वेटिंग की एनर्जी में नज़र आ रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा स्टबन हैं आपके जो पार्टनर हैं। Let's see what more.
Three more cards. We have Queen of Cups, the Hierophant, and the Wheel of Fortune. Okay, तो मुझे ऐसा लगता है कि यस, आपके पर्सन चाहते हैं आपको ज़िंदगी में वापस लाना क्योंकि उनको बहुत डीप फीलिंग्स, इंटेंसिटी, सब कुछ महसूस हो रहा है, आजकल महसूस हो रहा है, और शायद पहले भी महसूस हुआ लेकिन उन्होंने छुपाया हुआ था। Deep emotions, genuine emotions, love आपके लिए इनके दिल में रिस्पेक्ट मुझे दिखाई दे रही है। द हायरोफेंट आपको पता है कि सॉलिड कमिटमेंट का कार्ड भी है, तो मुझे लगता है कि ये चाहते हैं कि कमिटमेंट हो, uh, क्योंकि बहुत अरसा हो चुका है कि आपके पर्सन एक ही सर्कल में घूम रहे हैं, लेकिन ये व्हील ऑफ फॉर्चून अब घूम रहा है और बेहतर डायरेक्शन में घूम रहा है और इनको बताया जा रहा है कि ये आ, जो एक सर्कल में घूम रहे थे राउंड एंड राउंड, अब इनको कुछ डिफरेंट करना चाहिए, अब इनको अपने पैटर्न्स बदलने चाहिए और ये बात शायद इनको अब रियलाइज़ हो रही है। तो आपके पर्सन की यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि दे विल रीच आउट, आपसे बात करना चाहेंगे, आ, लेकिन अपने अंदाज में, यू नो, फौरी तौर पर अगर आपकी तरफ आएंगे तो आपको कमिटमेंट का कहेंगे नहीं, बल्कि शायद एक न्यू बिगिनिंग चाहेंगे आपके साथ, एक फ्रेश स्टार्ट चाहेंगे, चीज़ों को दोबारा से रीइस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद जाकर कमिटमेंट आएगी, फौरी तौर पर कमिटमेंट नहीं आएगी। तो यहाँ पर मज़ीद पेशेंट रहने को आपको कहा जा रहा है और यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि ये वापस आएंगे। और क्वेश्चन हमारा आज का यही है कि क्या वो आपको वापस अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं। तो यस, आप देखें कि द व्हील ऑफ फॉर्चून और इन कार्ड्स के कम्बिनेशन के साथ मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन का दिल करता है कि काश वो टाइम को वापस घुमा लें। विद द व्हील ऑफ फॉर्चून मुझे ऐसी वाइब्स आ रही हैं कि आपके पर्सन आज ये ख्वाहिश कर रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि काश वो टाइम को पीछे ले जाएं, काश वो टाइम को रिवर्स कर लें और बेहतर डिसीजंस लेते, क्योंकि उस वक्त जो उन्होंने डिसीजंस लिए और जो गोल्स उनके थे शायद वो आज तक वो गोल्स अचीव नहीं कर पाए हैं या व्हाटसोएवर जो भी उस वक्त था उनकी ज़िंदगी में इम्पॉर्टेंट, जो प्रायोरिटी थी और आपको छोड़कर जिस चीज़ को प्रायोरिटी इन्होंने बनाया वो काम इनका अभी तक नहीं हुआ है और ये चीज़ इनको फ्रस्ट्रेट करती है और फिर इनको और ज़्यादा गुस्सा आता है अपने ऊपर और अपने पैटर्न्स पर और इनका दिल करता है कि काश ये वक्त को रिवर्स कर लें, लेकिन वो चाहते हैं कि दोबारा आपकी ज़िंदगी में आएँ। अब हम channeledmessages उनकी तरफ से देखेंगे ताकि हमें क्लियरली पता चले कि वो सोच क्या रहे हैं, आपको वापस लाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं। तो काफ़ी सारे मैसेजेस मैं लूँगी इनमें से क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि हमें क्लैरिटी मिल जाए ज़रा। बहुत सारे हैं, I know, please bear with me.
ये तो बहुत सारे आ गए। ओके, ये कार्ड्स मैं रख लूँगी। I need more time, तो आपके पर्सन को टाइम और चाहिए। मे बी आपने बहुत अरसा इनका वेट किया है, लेकिन आपको ये कहा जा रहा है कि आप फोकस करें अपने आप पर। I won't change, तो शायद ये आपसे कह रहे हैं कि ये चेंज नहीं होंगे। प्लीज़ डोंट जज मी, वो चाहते हैं कि आप इन्हें जज ना करें। I want you to be patient, तो एक तो टाइम आ गया और मैंने पेशेंस की बात की थी और आप देखिए कि उनकी तरफ से क्या मैसेज आया है। I want you to be patient, okay. Give me some space, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफर्मेशन ये आ रही है कि इस शख्स को अपनी एक स्पेस चाहिए, अपना एक टाइम चाहिए और ये कंट्रोलिंग है। एग्जैक्टली विद द एम्परर मुझे ऐसा लगता है कि इनको अपनी स्पेस चाहिए और इन्होंने हर डिसीजन अपनी मर्ज़ी से लेना है, अपनी मर्ज़ी से कंक्लूजन्स पर आना है और अपनी मर्ज़ी से हर स्टेप ज़िंदगी का लेना है। और ये चाहते हैं कि आप पेशेंटली वेट करें और इन्हें अंडरस्टैंड करें, इन्हें टाइम दें और स्पेस दें। Everything is out of control, तो वो आपसे ही कह रहे हैं कि हर चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल है, उनके हाथ में कुछ नहीं है। I am not ready for commitment, commitment के लिए वो आज भी रेडी नहीं है। It may seem difficult but it is all serving a higher purpose, तो बिल्कुल ये आपको डिफ़िकल्ट लग रहा होगा, इस कनेक्शन ने आपको पेन भी बहुत दी होगी, लेकिन आज वो भी आपसे ये कह रहे हैं कि इसका बड़ा पर्पस था, हायर पर्पस है जिसको समझने की हम दोनों को ज़रूरत है। उन्हें भी ग्रो करने की ज़रूरत है, उन्हें शायद कमिटमेंट इश्यूज़ हैं, कंट्रोल इश्यूज़ हैं और ये सारे इश्यूज़ उनको रिजॉल्व करने की ज़रूरत है। इसमें उनके लिए ये लेसन है और आपके लिए ये लेसन है कि आपने अपने इमोशंस को स्लीव्स पर नहीं रखना है, आपने अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करके रखना है, ड्रेन नहीं करना है। I want to make things right between us, तो ये एक और बात आ गई यहाँ पर। कहीं ना कहीं उनका दिल ये चाहता है कि वो चीज़ों को ठीक कर लें। I remember every detail of that day, wow amazing. अब शुरू में रीडिंग के जब मैंने आपसे बोला था कि जब आप मिले होंगे तो बहुत सिग्निफिकेंट होगा और हर डिटेल आपको याद होगी, और अब आप देखिए कि आपके सामने कार्ड आया है कि I remember every detail of that day. तो ये डिटेल उस दिन की भी हो सकती है जब आपकी लड़ाई हुई, और ये डिटेल उस दिन की भी है जब आप लोग मिले। It's not over yet, बिल्कुल ये ख़त्म नहीं हुआ है कनेक्शन आप लोगों का। Will you accept me, तो उन्हें कहीं ना कहीं डर है कि आप अब उन्हें एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, जो भी उनका पास्ट बिहेवियर था और एक्शंस थे। I have been thinking about you lately, आपके बारे में काफ़ी सोच रहे हैं, काफ़ी दिनों से आप उनके जहन में हैं।
I am waiting for your call. शायद इनकी ईगो हर्ट होती है इसलिए उन्होंने रीच आउट नहीं किया और ये चाह रहे हैं कि आप इनको कॉल करें। अभी टोटली आप पर होगा कि आपने क्या करना है। You still hold a piece of my heart, तो आपके लिए उनके दिल में जगह आज भी है, किसी और ने नहीं ली है। You don't know the real me, तो उनकी सच्चाई क्या है, उनकी असलियत क्या है, ये आप नहीं जानते हैं। वो आपसे ये कह रहे हैं। ये सारे channeledmessages हैं उनकी तरफ से आपके लिए। तो वो आपसे ये कह रहे हैं कि डीप डाउन जो उनके दिल में था वो आज तक आप नहीं जान पाए। हो सकता है आपको कभी यकीन ही ना आए कि इन्होंने आपसे प्यार किया था या ये आपसे प्यार करने लगे थे जिस वक्त इन्होंने बिल्कुल अपने आप को दूर कर लिया आपसे, लेकिन they felt this strong and significant connection with you. इसको वो डिनाई नहीं कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं इनका दिल चाहता है कि आप इनकी ज़िंदगी में वापस आएँ, ये टाइम को रिवर्स कर लें, क्योंकि इनका दिल ये मानने को तैयार नहीं है कि सब ख़त्म हो गया है। और इस रीडिंग के ज़रिए वो आपको ये बता रहे हैं कि इट्स नॉट ओवर येट। दुनिया बहुत बड़ी है और आपको पता है कि दुनिया गोल है, हमें नहीं पता कि कब हमारा सामना किससे हो जाए और शायद इन नियर फ्यूचर आपका सामना इनसे हो जाए कहीं ना कहीं। हो सकता है एक सेम वर्क प्लेस पर आप दोनों फिर से इकट्ठे हो जाएं, हो सकता है ये ट्रैवल करके आएँ बहुत दूर से कहीं से और आप एक्सपेक्ट ना कर रहे हों उस वक्त इनका आना। और मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब्स आ रही हैं कि इट्स नॉट ओवर येट, बिल्कुल। और आपके पर्सन ये चाहते हैं कि आप उन्हें जज ना करें जब वो वापस आएँ। वो एक स्टार्ट, फ्रेश स्टार्ट आपके साथ लेना चाह रहे हैं। मे बी जब ये वापस आएंगे तो पुरानी बातें आपसे करेंगे ही नहीं, क्योंकि फिर सवाल पैदा होगा अपोलोजाइज़ करने का, और वो करने की इनके अंदर हिम्मत नहीं है। शायद आपको फेस करने की भी इनमें हिम्मत नहीं, कुछ ऐसा इन्होंने आपके साथ किया पास्ट में, या फिर आपको गोस्ट किया, कम्प्लीटली आपको अपनी ज़िंदगी से निकाला या कुछ भी ऐसा, और आपको फेस करने की इनमें ताकत नहीं है। चीज़ों को बेहतर करना चाहते हैं लेकिन इनको अभी समझ नहीं आ रही कि इन्होंने किस तरह चीज़ों को बेहतर करना है आप लोगों के दरमियान, लेकिन वो चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार करें थोड़ा सा और। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आप लोगों को पसंद आया, रेजोनेट किया, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.